Hello students, BA part first के मनोविज्ञान विषय के स्टूडेंट्स को मैं dr manorama tyagi आज आपको स्मृति का चैप्टर पढ़ाऊंगी। स्मृति एवं विस्मरण, स्मृति, memory और फॉरगेटिंग। स्मृति एक बहुत ही सामान्य एक मानसिक प्रक्रिया है और जो कुछ भी हम सीखते हैं उसका कुछ भाग, सीखा हुआ जो भाग है वो हमारे स्मृति में या मस्तिष्क में धारण कर लिया जाता है और कुछ सामग्री को हम भूल जाते हैं। तो ये जो धारित की गई सामग्री है यही हमारी स्मृति है। तो इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि स्मरण या स्मृति के अंतर्गत व्यक्ति सीखी हुई या धारित की हुई सामग्री को पुनः चेतना में लाने का प्रयास करता है। जब व्यक्ति किसी सामग्री, किसी वाचिक सामग्री का, शाब्दिक सामग्री का अधिगम करता है, वह उसे सीखता है, याद करता है, तो यह सामग्री स्मृति चिन्हों के रूप में हमारे मस्तिष्क में धारण कर ली जाती है। मतलब स्मृति चिन्ह बन जाते हैं स्मृति के मस्तिष्क के अंदर। बिना धारणा के स्मरण की प्रक्रिया संभव नहीं है। अर्थात कि किसी भी सामग्री को जब तक हम धारण नहीं करेंगे मस्तिष्क में, तब तक उसकी स्मृति होना संभव नहीं है। स्मरण और विस्मरण की समस्या का अध्ययन वैज्ञानिक रूप से सबसे पहले एबिंगहॉस नाम के मनोवैज्ञानिक ने किया और स्मृति के बारे में अनेक सिद्धांत और विस्मरण की प्रक्रिया के बारे में उन्होंने काफ़ी विस्तार से समझाने का प्रयास किया। स्मृति का अगर हम परिभाषा देखें तो अलग-अलग मनोवैज्ञानिकों ने स्मृति को अलग-अलग प्रकार से परिभाषित किया है। जैसे लेहमैन और बटरफील्ड ने स्मृति के बारे में कहा उन्नीस सौ उन्यासी में कि विशेष समयावधि के लिए सूचनाओं को संपोषित करके रखना ही स्मृति है। कहने का मतलब ये है कि जो भी सामग्री हम सीखते हैं वो कुछ समय अवधि के लिए वो जो सूचनाएं हैं वो हमारे वो संपोषित करके हमारे मस्तिष्क में रख ली जाती हैं, इसी को स्मृति कहते हैं। कुछ समयावधि से मतलब ये है कि अगर उस अवधि के दौरान जब हम कोई चीज़ सीखते हैं, अगर हम उसको, उसका अभ्यास नहीं करेंगे, उसको दोहराएँगे नहीं, तो कुछ समय बाद वो स्मृति नष्ट हो जाती है। तो इसीलिए ये कहा गया कि विशेष समयावधि के लिए। इसी प्रकार से हिलगार्ड और एटकिंसन ने 1967 में स्मृति के बारे में कहा कि पहले सीखी हुई अनुक्रियाओं के चिन्हों को वर्तमान समय में व्यक्त या प्रदर्शित करने का अर्थ ही स्मृति है। कहने का तात्पर्य यह है कि जो कुछ हमने सामग्री सीखी भूतकाल में, जो कुछ भी हमने सीखा, यदि हम वर्तमान समय में उसको हम दोहरा पाते हैं या उसको हम प्रदर्शित कर पाते हैं तो वो हमारी स्मृति है। और अगर हम उसको प्रदर्शित करने में, दोहराने में असफल रहते हैं तो इसका अर्थ है कि वो स्मृति नहीं है, मतलब उस सामग्री का विस्मरण हो चुका है। तो इन परिभाषाओं के आधार पर अगर हम देखें तो ये कह सकते हैं कि स्मृति एक मनोशारीरिक प्रक्रिया है। स्मृति में मन और शरीर दोनों काम करते हैं। स्मृति में पूर्व अनुभवों को मस्तिष्क में इकट्ठा करके रखने की क्षमता होती है। स्मरण की साधारणतया चार अवस्थाएँ मानी जाती हैं। पहली अवस्था के अंतर्गत सीखी गई सामग्री के स्मृति चिन्ह मस्तिष्क में बनते हैं। दूसरी अवस्था में स्मृति चिन्हों को धारित किया जाता है, अर्थात वे कुछ समय तक धारण किए जाते हैं। तीसरी अवस्था प्रत्यास्मरण की है, जिसमें जो धारित की हुई जो विषय सामग्री है उसको हम दोहराते हैं, पुनः स्मरण करते हैं। चौथी अवस्था पहचान की होती है। पहचान से मतलब जिसमें सीखी गई सामग्री को अगर हम नई विषय सामग्री में मिल, मिला दें और उसको पहचान लें तो वो पहचान की अवस्था कहलाएगी। तो इस तरह से स्मृति की ये कुछ विशेषताएँ हम कह सकते हैं। अब स्मृति के तत्व अगर हम देखें कि स्मृति के कौन-कौन से तत्व, इनको अवस्थाएँ भी कह सकते हैं, इनको स्मृति की प्रक्रियाएँ भी कह सकते हैं, वो तीन प्रकार की हैं। सबसे पहला है कूट संकेतन या जिसको एनकोडिंग कहते हैं। स्मृति चिन्हों का एनकोडिंग से मतलब है कि स्मृति चिन्हों का निर्माण ही कूट संकेतन कहलाता है कि जब हम कोई सामग्री याद करते हैं तो स्मृति चिन्ह बनते हैं, उसको एनकोडिंग कहते हैं। जैसे किसी विषय को कोई कोड देना, जब कोई जीव किसी विषय को सीखता है तो यह एक या अनेक कोड के रूप में मस्तिष्क में धारण कर दिए जाते हैं, मतलब कोड मतलब संकेतों के रूप में। यह एक प्रकार से सीखी हुई सामग्री का पंजीकरण करना है, मतलब रजिस्ट्रेशन है एक तरीके से, जो कुछ हमने सीखा उसका रजिस्ट्रेशन कोड्स के रूप में, संकेतों के रूप में मस्तिष्क में बन जाता है।
कोडिंग के माध्यम से विभिन्न सूचनाओं को एक निश्चित आकार या रूप देने का प्रयास किया जाता है। स्मृति चिन्ह अथवा जो कोड हैं वो धारणा का आधार होते हैं। स्मृति चिन्ह जितने मजबूत होंगे उतनी ही उसकी धारणा या उसकी जो धारणा है वो मजबूत होगी। तो दूसरा जो अवस्था है स्मृति की उसको कहते हैं संचयन। संचयन का मतलब है स्टोर करना, स्टोरेज। यह स्मृति की दूसरी अवस्था है जिसमें सीखी गई सामग्री को कुछ समय तक संचय करके रखा जाता है। इस अवस्था को हम धारणा भी कह सकते हैं। धारणा का जो आधार है वो स्मृति चिन्ह होते हैं। एबिंगहॉस का कहना था कि सीखी गई सामग्री का जितना अधिक हम अभ्यास करेंगे, स्मृति चिन्ह उतने ही अधिक समय तक मस्तिष्क में धारण किए जा सकते हैं। सीखी गई सामग्री के उपयोग और अनुपयोग के आधार पर उसको हम धारण कर सकते हैं। उपयोग और अनुपयोग से मतलब है कि सीखी हुई सामग्री का जितना हम उपयोग करेंगे उतना ही वो अधिक समय तक हमारे मस्तिष्क में धारित रहेगा और अगर हम उसका उपयोग नहीं करेंगे तो हम उसको भूल जाते हैं। आपने देखा होगा कि बचपन के कुछ मित्रों के नाम आपको याद रह जाते हैं, परंतु कुछ लोगों के नाम आप भूल जाते हैं। उसका कारण यही है कि जो आपके घनिष्ठ मित्र होते हैं उनका नाम आप बार-बार पुकारते हो, बुलाते हो, इसलिए उनकी जो स्मृति चिन्ह है वो मजबूत हो जाते हैं, मस्तिष्क में धारण कर लिए जाते हैं। इसीलिए काफ़ी वर्षों बाद भी उसकी धारणा समाप्त नहीं हो जाती और उसका हम क्योंकि उपयोग इतना किया है कि उसको हम मस्तिष्क में कभी भी उसका पुनः स्मरण कर सकते हैं और जिसका हम उपयोग नहीं करते हैं उस सामग्री को हम भूल जाते हैं। इस तरह से धारणा को अनेक मनोवैज्ञानिक कारक भी प्रभावित करते हैं कि कोई वस्तु कितने समय तक धारण रहेगी, इस पर कई चीज़ों का प्रभाव पड़ता है। जैसे प्रत्येक व्यक्ति की धारणा शक्ति भी अलग-अलग होती है। कुछ लोग कुछ सामग्री को जल्दी याद कर लेते हैं और देर तक उनके मस्तिष्क में वो धारित रहती है, परंतु कुछ लोग जिनका मानसिक जो स्तर है वो कम होता है, वो सीखी हुई सामग्री को जल्दी ही भूल जाते हैं। धारणा के अनेक प्रमाण देखने को मिलते हैं, जैसे किसी विषय सामग्री को बार-बार सीखने पर प्रत्येक प्रयास में समय की बचत होती है। अर्थात कि जब हम पहली बार किसी चीज़ को सीखते हैं, कोई कविता सीखते हैं, कोई आ, सामग्री सीखते हैं तो पहली बार में समय ज़्यादा लगता है। जब उस चीज़ को हम दोबारा करते हैं तो समय कम लगता है, तीसरी बार करते हैं तो और सम, समय कम लगता है। इस तरह से समय की बचत होती जाती है जैसे जैसे हम सामग्री को सीखते हैं। तो ये समय की जो बचत होती है ये इस बात का प्रमाण है कि सामग्री हमारे मस्तिष्क में धारित की जा रही है। फ्रॉयड ने धारणा के तीन स्तर बताए हैं कि जो भी सामग्री हम धारण करते हैं उसको हम तीन स्तरों पर धारण करते हैं, चेतना, अर्धचेतन और अचेतन। धारणा को प्रभावित करने वाले भी बहुत सारे कारक हैं, जैसे अधिगम विधि कि किस विधि से हमने कोई सामग्री सीखी है। अध्ययन ये दिखाते हैं कि अगर हम किसी आ, मतलब अधिगम विधि अनेक प्रकार की हैं, जैसे सक्रिय विधि है। सक्रिय विधि का मतलब है कि जब हम कोई सामग्री बोल कर याद करते हैं, मन में ना दोहरा कर बोल बोल के याद करते हैं, तो वो अधिक समय तक याद रहती है। तो संचयन का ये सामग्री का स्वरूप जो है वो कैसा है उस पर, सॉरी, अधिगम विधि किस तरह की है इस पर आ, निर्भर करता है कि किस विधि से हमने उसको याद किया है। सक्रिय विधि से याद करने पर जो सामग्री है वो अधिक समय तक याद रहती है। दूसरा है सामग्री का स्वरूप, कि जो कुछ सामग्री होती हैं थोड़ी जो जटिल होती हैं वो देर तक सीखी जाती हैं, देर से सीखी जाती हैं। कुछ सरल सामग्री होती हैं उनको व्यक्ति जल्दी सीख लेता है। जैसे गद्य की अपेक्षा पद्य को सीखने में सरलता होती है, क्योंकि पद्य में एक आपस में एक कॉम्बिनेशन होता है शब्दों का, लय होती है उसमें। तो इस तरह से सामग्री का जो स्वरूप है उस पर निर्भर करता है कि उस सामग्री को व्यक्ति कितनी जल्दी सीखेगा। जैसे निरर्थक सामग्री जिसका कोई अर्थ नहीं होता है उसको सीखने में ज़्यादा समय लगता है। तो सामग्री का स्वरूप हो गया। तीसरा है अधिगमकर्ता की विशेषताएं। जैसा कि मैंने आपको बताया कि हर व्यक्ति की अपनी अपनी क्षमताएँ होती हैं और अधिगम या सीखने पर, स्मृति पर अनेक चीज़ों का, जैसे व्यक्ति की आयु, रुचि, बुद्धि, प्रेरणा, मानसिक झुकाव, इन सब का भी प्रभाव पड़ता है। रुचि होने पर व्यक्ति जल्दी सीख लेता है उस सामग्री को, और इसी तरह से अधिक आयु होने पर स्मृति कमज़ोर होने लगती है। बौद्धिक लेवल जिनका कम होता है वो भी, उनको भी कोई चीज़ याद रखने में आ, मुश्किल होती है। तो सीखने वाले की जो विशेषताएं हैं उनका भी प्रभाव पड़ता है हमारी स्मृति पर। तीसरा जो स्मृति का तत्व है वो है पुनः प्राप्ति। पुनः प्राप्ति का मतलब है जो सीखी हुई सामग्री को जब हम उसका पुनः स्मरण करते हैं, उसको पुनः प्राप्त करते हैं, तो वो रिट्राइवल या पुनः प्राप्ति कहलाता है। सभी संचित सामग्री की पुनः प्राप्ति हो ये ज़रूरी नहीं है, अर्थात मतलब जो भी सामग्री हमने सीखी है आवश्यक नहीं है कि उसका हम सभी का पुनः स्मरण कर सकें। और यहाँ पर भी उपयोग और अनुपयोग का सिद्धांत काम करता है कि जिस सामग्री की हम अधिक उपयोग करते हैं, जिसका हम अभ्यास करते हैं, वो अधिक समय तक याद रहती है और जिसका हम अभ्यास नहीं करते हैं उसको हम भूल जाते हैं। तो इस तरह से पुनः प्राप्ति को अनेक कारक भी प्रभावित करते हैं। पुनः प्राप्ति चार प्रकार की बताई गई है। इसमें सबसे पहला है प्रत्यक्ष पुनः स्मरण। प्रत्यक्ष पुनः स्मरण का मतलब है जब पूर्व अनुभवों का स्मरण व्यक्ति बिना किसी सहायता के कर लेता है, उसे डायरेक्ट रिकॉल या प्रत्यक्ष पुनः स्मरण कहा जाता है। मतलब <clears throat> वो सामग्री जिनका वो आसानी से पुनः स्मरण कर लेता है उसको प्रत्यक्ष पुनः स्मरण कहेंगे। दूसरा है अप्रत्यक्ष पुनः स्मरण। इसका मतलब है कि अप्रत्यक्ष पुनः स्मरण में व्यक्ति सीखी हुई सामग्री का पुनः स्मरण करने के लिए किसी संकेत अथवा सहायता का सहारा लेता है। मतलब कोई ना कोई कोडिंग के आधार पर वो उसको याद करने का प्रयास करता है। मतलब तुरंत याद नहीं आता है उसको, वो किसी ना किसी सहायता से उसको वो याद करता है। तीसरा है स्वतः पुनः स्मरण। स्वतः पुनः स्मरण से मतलब है कि जब पूर्व अनुभव बिना किसी प्रयास के अपने आप ही व्यक्ति की चेतना में आ जाते हैं, तब उसको स्वतः पुनः स्मरण कहते हैं। चौथा है प्रयासपूर्ण पुनः स्मरण। प्रयासपूर्ण पुनः स्मरण से मतलब है, जैसा कि इसके नाम से ही स्पष्ट है कि इस प्रकार के पुनः स्मरण में व्यक्ति प्रयास करके सीखी हुई सामग्री को पुनः स्मरण करने का प्रयास करता है। प्रयास करके सीखने का, पुनः स्मरण करने का एक उदाहरण मैं आपको दूं। मान लीजिए आप कॉलेज जा रहे हैं, रास्ते में आपको आपका कोई मित्र सामने से आता हुआ दिख जाता है, बचपन का कोई मित्र, और उसका नाम आपको याद नहीं आ रहा है और आप कोशिश करते हो याद करने की, और लेकिन आप प्रयास करते रहते हो कि किसी क्या नाम है उसका, याद करने का प्रयास, और अचानक आपको थोड़े समय बाद याद आ जाता है कि उस मित्र का क्या नाम है। इसको प्रयासपूर्ण पुनः स्मरण कहते हैं। अगर बिना प्रयास किए ही तुरंत उसका नाम आपको याद आ जाए तो वो प्रत्यक्ष पुनः स्मरण है।
प्रयासपूर्ण पुनः स्मरण में व्यक्ति को प्रयास करना पड़ता है कोई भी चीज़ याद करने के लिए। तो स्टूडेंट्स, आज मैंने आपको बताया कि स्मृति किसे कहते हैं, स्मृति की परिभाषा क्या है, स्मृति के तत्व कौन-कौन से हैं। विस्तार से ये मैंने आपको स्मृति के बारे में आज चर्चा की आपके साथ। अगले वीडियो में मैं आपको बताऊंगी स्मृति के प्रकार, कि स्मृति कितने प्रकार की होती है। तब तक के लिए स्टूडेंट्स, अगले वीडियो में फिर मिलते हैं। Thank you so much students.